आईटीआई में एडमिशन का प्रोसेस शुरू हो चुका है। आईटीआई में एडमिशन छात्र ले भी रहे हैं और छात्रों के दिमाग में बहुत सारे कन्फ्यूजन भी चल रहे हैं। कुछ छात्रों ये समझ के एडमिशन नहीं ले रहे हैं कि हमें सरकारी कॉलेज नहीं मिलेगा क्योंकि हमारा इतना ही नंबर है, हमारा इतना ही प्रतिशत है, हमको यहाँ पर सरकारी कॉलेज नहीं मिलेगा। इसी में से कुछ छात्रों का कमेंट मेरे यूट्यूब चैनल पर देखने को मिला, जो कि मैंने कमेंट देखा तो कुछ छात्रों का कमेंट था कि सर एक वीडियो के माध्यम से आप जानकारी दे दीजिए कि जो पिछला कट ऑफ बना था आईटी एडमिशन का वो कितना गया था, कितना दसवीं में प्रतिशत चाहिए ताकि हम सरकारी कॉलेज प्राप्त कर पाएँ। तो ये जो वीडियो होने वाली है हमारे इसी टॉपिक पे होने वाली है। तो जो भी छात्र आईटी में एडमिशन लेने वाले हैं सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको सारी जानकारी प्राप्त हो पाएगी। ये जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ पिछले साल का जो कट ऑफ गया था उसके बारे के अनुसार, क्योंकि जो छात्र पिछले साल आईटी में एडमिशन के लिए फॉर्म भरे थे उनका कट ऑफ कितना गया था, कितनी पे मेरिट बनी थी, ये सारी जानकारी आपको देने वाला हूँ। जैसे कि साथियों आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने दो कॉलम बनाए, एक सरकारी और एक प्राइवेट। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं सरकारी के लिए। देखिए आप जब भी आईटी में एडमिशन के लिए फॉर्म को फिलअप करते हैं तो इसमें क्या होता है, चाहे आप एक साल का कोर्स करते हैं या दो साल का कोर्स करना चाहते हैं, सबका यहाँ पर ऑनलाइन किया जा रहा है। और बहुत सारे छात्र ऐसे भी होते हैं जो कि छः मंथ का भी कोर्स करते हैं, लेकिन यहाँ पर हम सबकी बात करेंगे। ध्यान रखिएगा जो छात्र आईटी में एडमिशन के लिए फॉर्म को फिलअप किए वो, वो ध्यान रखिएगा उनका जो यहाँ पर मेरिट लिस्ट जारी किया जाता है टोटल चार जारी किया जाता है, एक दो और तीन और चार। ये जो आपका जारी किया जाता है फर्स्ट मेरिट लिस्ट, इसमें सबसे ज़्यादा जिनका यहाँ पर प्रतिशत रहता है, सबसे ज़्यादा मतलब ध्यान रखिएगा जिनका यदि जो छात्र जनरल के अंतर्गत आते हैं, मैं आपको यहाँ पर लिख के बता देता हूँ। देखिए जो छात्र जनरल के अंतर्गत आते हैं यदि उनकी प्रतिशत की बात करें तो यदि उनका 90 प्लस है तो उनको फर्स्ट मेरिट लिस्ट में ही नाम देखने को मिल जाएगा, ध्यान रखिएगा। और जो छात्र फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम देखना चाहते हैं और ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो उनका कम से कम पचासी प्लस होना चाहिए। कह सकते हैं कि पचासी प्लस यदि उनका है तभी उनको सरकारी कॉलेज मिलेगा। तीसरा यहाँ पर आते हैं एस एससी के छात्र है, तो जो छात्र एससी के अंतर्गत आ रहे हैं उनका कम से कम 80 प्लस होना चाहिए, क्योंकि इनकी छूट भी दी जाती है। तो यहाँ पर इनका जो नंबर होना चाहिए 80 प्लस होना चाहिए। और जो छात्र एसटी के अंतर्गत आते हैं उनका कम से कम होना चाहिए 75 प्लस, ठीक है, तो उनको सरकारी कॉलेज मिलेगा। ये हम बात कर रहे हैं फर्स्ट मेरिट लिस्ट में। सेकेंड मेरिट लिस्ट में आपका जनरल का आपका यहाँ पर पाँच परसेंट घट जाता है, कभी कभी सात परसेंट भी देखने को मिल जाता है, तो इस तरह आप घटा के देख लीजिएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं टोटल कितने यहाँ पर मेरिट लिस्ट जारी की जाती है, तो इसमें टोटल आपको चार मेरिट लिस्ट जारी की जाती है। फर्स्ट मेरिट लिस्ट में जिनका हाई प्रतिशत आता है उनका आता है। सेकेंड में भी आपका आता है कि कुछ छात्रों का नाम देखने को मिल जाता है, लेकिन ध्यान रखिएगा बहुत सारे छात्र क्या करते हैं, किसी कारणवश उनका यानी फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो वो मेरिट लिस्ट में एडमिशन नहीं लेते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि हमको सही कॉलेज नहीं मिला है, हम सेकेंड मेरिट लिस्ट में देखेंगे। तो उन छात्रों को मैं कह देना चाहता हूँ, यदि आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया है और यदि आप इसमें कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देते एडमिशन के थ्रू, तो आपका ना सेकेंड में आएगा ना थर्ड में आएगा, तो आप बिना एडमिशन के रह जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा, जो छात्र आईटीआई में एडमिशन ले रहे हैं, यदि किसी भी मेरिट लिस्ट में उनका नाम आ जाता है तो वो जाकर तुरंत एडमिशन का जो प्रोसेस है उसके अनुसार आप चलें। वैसे जब मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कैसे आपको क्या करना है, पूरा प्रोसेस। उससे पहले आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको जरूर दबाएं और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें। इस चैनल पे आपको जो भी यहाँ वैकेंसी या जो भी आईटीआई से संबंधित अपडेट आती है सबसे पहले आपको जानकारी दी जाती है। तो फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं साथियों प्राइवेट की। ध्यान रखिएगा, प्राइवेट कॉलेज पे आप जाएंगे तो वो यहाँ पर प्रतिशत नहीं कहेंगे, वो कहेंगे कि आप केवल फॉर्म को फिलअप कर दीजिए और उसमें जो आईटीआई का कॉलेज है वो हमारा आईटीआई का कॉलेज चुन लीजिएगा। तो वो लोग क्या करते हैं, आपका अपने कॉलेज पे ही आपका कर देते हैं। तो क्योंकि प्राइवेट में कोई भी छात्र यहाँ पे एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं, क्योंकि आप प्राइवेट की हालत देख सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं सारे प्राइवेट कॉलेज यहाँ पर ख़राब नहीं है, लेकिन कुछ प्राइवेट कॉलेज ऐसे हैं जो यहाँ पर व्यवस्था नहीं हो पाती है और आईटीआई छात्र, आईटीआई में जो छात्र एडमिशन लेते हैं वहाँ पर एडमिशन ले पाते हैं। तो ये आपके लिए सही नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो ज़्यादातर जो छात्र यहाँ पर ध्यान कर देते हैं वो केवल यहाँ पर सरकारी कॉलेज के लिए ध्यान देते हैं, इसलिए मैंने सरकारी कॉलेज के लिए यहाँ पर आपको प्रॉपर बताया ताकि आपको समझ में आ सके। तो जो भी छात्र किसी भी कन्फ्यूजन में, यदि आपको किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी।